जैहिंद DRDO Defense Research and Development Organization तो फ्रेंट्स फाइनली जिन इस्टुरेंटों ने भी DRDO Defense Research and Development Organization September 10 में फॉर्म एप्लाइ किया है वो किसी भी ब्रांच के लिए किया हो चाहिए वो Technical Assistant Post के लिए किया हो या फिर यहाँ पर Technician A Post के लिए Department ने एक लिस्ट जारी की है यहाँ पर भाई आप देख सकते हो मैं DRDO September 10 के Official website पर हूँ आप यहाँ पर नीचे देख लीजेए वाई यह जो अपडेट है यह आज ही की दिन आया है Click here to view download list of reject not considered application under September 10 तो यहाँ पर भाई मैं इस जो है PDF को open करूँ मैं DRDO September 10 में जो reject student है उनकी लिस्ट पर आ गया हूँ यह इनका official PDF है अब यहाँ पर भाई आप देख रहे हो तो आपको भाई क्या करना है उस reason को यहाँ पर लिखना है challenge against reject application और department को mail करना है उस reason को लिख करके यहाँ पर कब तक आप mail कर सकते हो 20 October 2022 तक आप यहाँ पर mail कर सकते हो ठीक है और उसके बाद आप देख रहे हो भाई यहाँ पर यह mail ID दिया है इस mail ID पर जो है आपको यहाँ पर mail करना है अगर आपका यहाँ पर इस list में नाम है तो अब आप देख सकते हो भाई यहाँ पर जो बताया गया है कि in case of reject due to multiple application against one post code accept application has been indicated in remarks column तो यहाँ पर बताया गया है यह जो आप देख रहे हो यहाँ पर आपका नाम भी दिया गया है भाई application number दिया गया है father name mother name दिया गया भी पोस्ट कोड भी दिया गया है है ना reason for not considered ठीक है तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि अगर आपने टेखनिकल असिस्टेंट और टेखनी से दोनों का यहाँ पर फॉर्म फिल किया है जो डिप्लोमा और आईटेई वाल स्टूडेंट है तो यहाँ पर दोनों के फॉर्म ऐसा नहीं है हाँ जिन्होंने एक पोस्ट के लिए डबल वार फॉर्म फिल किया है भाई उनके फर्स्ट फॉर्म में कोई mistake हो जाती अगेंस उसी पोस्ट में जो है आपने दो बारा फिर से फॉर्म फिल किया है तो जो पहला वाले आपको फॉर्म है उसको finally reject किया गया है त तो यह सारा कुछ है तो भाई देखो आपको आगी की process तभी करना है जब आपका इस list में नाम आता है तो ठीक है अगर आपका form यहाँ पर भाई officially आपका reject किया गया है और आपका form में नाम आता है तो आप फिर जो है department को mail करिएगा यहाँ पर और किस तरह से mail करिएगा वो mail वाला form फिल किया है तो उनका जो पहला वाला form में उसको reject किया गए ठीक है बाकि दूसरा जो form उन्होंने भदा है उसे reject नहीं किया गया है जिनके नाम में कोई mistake है जिनके date of birth address में कोई mistake है उनने student के इस form को reject किया गया है तो ट्रेंसल लेने वाला बात नहीं है अगर आपका नाम नहीं है तो भाई कोई इसू नहीं है लगबग काफी फॉर्म फिल हुए है उसमें लगबग 2357 कंडिडेट के यहाँ पर जो नाम आए है आजी के दिन आया है भाई देख सकते हो आप इसक्रीन पर 14 अक्टमबर 2022 आजी के दिन जो है यहाँ पर डिया डियो सेप्टम 10 के उफिसियल वेबसाइट पर यह जो है अपडेट आया है बाकि भाई डियो सेप्टम 10 की कोई भी अपडेट के लिए चोटी से चोटी उसके लिए मैं बैठा हूँ वह टैंसल लेने वाली बात नहीं है और यहाँ पर जिन स्टुडेंटों के नाम आए है उनकी भी यहाँ प क्योंकि इसमें बताय गया है सारा मेल आईडी भी दिया गया है 20 सक्टुमबर 2022 तक आपके पास यहां पर समय है जिन भी स्टुडेंटों के फॉर्म रिजेक्ट हुए उनका तो एक बाद नाम जरूर सर्स कर लीजेगा भाई अपने जो भी डिप्लोमा वाले डियार डियो स